या इस हाई, बात कर रहा था मैं, रॉशक की वैसं क्यारेक्टर के बारे मी कॉनम मैं गुरुगर के लाइट के साथ में जिक कानेक्ट करके बोल रहा था, इसमेविन और और मुरला था कि OFF म्ह elekt को में प्रोमट कर रहा हूं है, फिलीन है बिहां मैंसलोर्फ पश्च believe in non-violence और यह सारी की सिंदेश चीज़ नहीं होने शे बट अगें इस स्टोरी टेलिंग फिर से मेरी जाके प्रिवेश तूडियो देखो इसमें मैंने का है कि यह स्टोरी टेलिंग है डिरेक्टर के माइंड में जो कुछ है वो किसी को सामने रख रहा है कि इस not a joke it's not a easy thing it's a very difficult thing it's very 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 difficult thing आपको जो वोल्ड इखर है इसको किसी और दिखाना इस ना जो किसी और इख्रान साथे है it's difficult thing that's why movie making is different thing and it's a difficult thing coming back to the movie Watchmen , I'm gonna go look at Watchmen the best movie ever made सुपर हिरो मूवी एवर मेड तिल टुडें 2009 में बनी थी आज 2019 है बेस्ट मूवी ऐसा लगा रहे है कि कल ही मूवी आई है अगें एक्शन सिक्वेंसेस, स्टोरी प्ले, मोटीव, स्टोरी के बारे में बोल रहा था रोशा के कैरेक्टर के बारे में कहा, मैन हेटन के कैरेक्टर के बारे में कहा, स्टोरी के बारे में थोड़ा कुछ सो यह जो सूपर हिरोज है, हर एक कोई है, उनके टीम बन जाती है, गवर्नमेंट के साथ काम करते करते Soviet Union का और United States का कुछ Cold War चल रहा है उसके चक्कर में World War 3 होने वाला है अगर इस World War 3 को अवाइड करना है तो वो Super Heroes किस तरह से उसमें Mediator का काम कर रहे हैं एंड उसके सारी सार Consequences किस तरह से होते हैं In the end Super Hero किस तरह से उस Third World War को Avoid करने के लिए क्या चीज़े प्लैंट करते हैं इसके बारे में है ये Movie Watchmen इसमें सिर्फ Super Heroes नहीं है बट इसमें ये बहुत सारी चीज़े भी बात की गई है सारे की सारे Plots at a time एक जगा पर आके मिलते हैं It's a masterpiece man, it's a masterpiece मैंने ऐसी मूवी अब तर अपने लाइट में देखी नहीं Each and every frame एक और एक frame को आप समझनी की कोशिश करते हो आप understand करनी की कोशिश करते हो क्यूं? क्यूंकि उसकी each and every frame आपको बहुत कुछ बताती है एक हर एक frame Super Hero के personal life के बारे में Super Heroes के मोटी उसके बारे में Super Heroes क्यूं बने हैं उसके बारे में Super Hero एक basic Super Hero से लेके God-like character का Super Hero और यह सभी मिलिके किस तरह से government के साथ किस तरह सा organization के साथ combine होके उन चीजों के उपर काम कर रहे है यह चीजी होने के बाद में In the end, किस तरह से story conclude करते हैं Super conclude किया है In the end For all these reasons, मैं यही बुरूंगा Please, please, please watch this movie Watchmen And watch it as a story Watch it as director wanna tell you something Watch it क्योंकि आपको बताना चाहता है director कुछ perspective about life about thoughts about personal development इन सभी चीजों के बारे में director आपको कुछ story बताना चाहता है तो उस perspective को सुनने के लिए movie देखो आपके माइड में है आपको लगा emotion हुआ आपको लगा ऐसा ऐसा होना चाहिए आपको लगा ऐसा ऐसा होना चाहिए Don't watch movies for that Watch movies to understand the story To understand the perspective of director क्योंकि storytelling कोई मजाक निये Storytelling is a very serious thing हाँ comedy music comedy की तरह देखो horror movie तो उसी तरह से views के साथ देखो not a joke but ऐसी कोई movie अगर आती है real life के उपर event के उपर रहने दो एक अच्छे great book के उपर रहने दो real life inspired रहने दो किसी की biography रहने दो या फिर इस तरह की movie जो अपने time से बहुत आगय है 2000 में यह movie है I guess 20, 29, 20, 39, 20, 49 तब movie अगर आप यह देखोगी 20 साल, 30 साल, 40 साल, 50 साल के बाद में भी अगर आप यह movie देखोगी तो उसी time भी आपको यह movie ऐसा लगएगा कि कल ही release हुई है एक, it's a masterpiece it's something that created once in 100, 200 कितने भी years बोल सकते हो whatever it is so watch it, do watch it watchmen and let me know what are your thoughts अगर ही करते हो नही करते हो please comment करके मुझे comment box में जरूर बताना and to watchmen that's all Rorschach